दोस्तों स्वागत है आपका AutoRevzz पे। होप आप सभी बढ़िया होंगे। दोस्तों मेरा नाम है भाविन और आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल वॉक अराउंड देने वाला हूँ of the brand new Toyota Fortuner four by two automatic variant. ये सुपर वाइट कलर में बहुत ही ज़्यादा सुपर लग रही है, बहुत ही ज़्यादा रॉयल ये कार लग रही है। ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले नेक्स्ट कौन सी कार, बाइक, स्कूटर आप देखना चाहते हो वो आप मुझे बता सकते हो। Instagram पे लिख देना, कमेंट सेक्शन में लिख देना और मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। ऑलरेडी मैंने आपको black Fortuner का वीडियो दे दिया है, तो उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा। मैंने ऑलरेडी आपको कैमरी का डिटेल रिव्यू दे दिया है, हाई राइडर का वीडियो दे दिया है। हाई राइडर हाइब्रिड का रिव्यू इसके बाद आएगा चैनल पे, तो उसके लिए आप बना रह सकते हो। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम। सबसे पहले बात करते हैं इसके कलर के बारे में। तो यहाँ पे सुपर वाइट कलर आपको मेटालिक कलर ऑब्वियसली मिल जाता है, रिफ्लेक्टिव कलर ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है। बहुत ही ज़्यादा शानदार ये कार लगती है। हेडलाइट की मैं बात किया तो प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प सेटअप दिया गया है, यहाँ पे क्रोम इस्तेमाल किया गया है। ग्लॉस ब्लैक ग्रिल आपको जो है आगे मिलती है, टोयोटा का लोगो बड़ा सा आपको मिल जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो बम्पर है इसको कहते हैं बॉडी स्कर्टिंग, ये एडिशनल आपको लगवाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको फॉग लाइट दी गई है, यहाँ पे टर्न इंडिकेटर दिया गया है। इसकी प्राइस कितनी है वो भी मैं आपको जो है बताने वाला हूँ, आप जो है बने रह सकते हो। पीछे का बम्पर दिखाते वक्त मैं आपको प्राइस जो है इसकी बताऊंगा। फ्रंट शानदार आपको दमदार देखने के लिए मिल जाता है। साइड में अगर आप आएंगे तो यहाँ पे सेम आपको जो है साइड प्रोफाइल मिल जाता है, बहुत ज़्यादा चेंजेस यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे लेंथ जो है इस कार की that is four seven nine five M M की लेंथ यहाँ पे आपको मिल जाती है। साइड में आपको यहाँ पे क्रोम डोर हैंडल मिल जाता है, रूफ रेल सिल्वर कलर के यहाँ पे दिए गए हैं। और टायर प्रोफाइल के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे let me quickly find out the tyre profile. तो जैसे कि आप देख सकते हो two sixty five sixty five R seventeen सत्रह इंच का यहाँ पे अलॉय व्हील दिया गया है। साइड फुटस्टेप यहाँ पे अगेन जो है एडिशनली आपको आ, पैसे खर्च करके लगवाना पड़ेगा। पीछे का टायर प्रोफाइल सेम आपको मिल जाता है which is two sixty five sixty five R seventeen का। तो ये टायर प्रोफाइल आपको जो आगे पीछे दिए गए हैं। एंड यहाँ पे साइड लुक को इस तरह का आपको मिल जाता है। यहाँ पे क्रोम स्ट्रिप है। इंटीरियर का मैं छोटा सा आपको एक ग्लिम्स दे देता हूँ। इंटीरियर में चलेंगे और फीचर्स के बारे में हम लोग जो है डिटेल में यहाँ पे बात करने वाला है। पीछे के रो के में कितने स्पेस आपको मिल जाता है वो भी मैं आपको जो है बताने वाला हूँ। पहले वॉक अराउंड कंप्लीट कर लेते हैं। रियर प्रोफाइल जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एलईडी टेल लाइट सेटअप आपका मिल जाता है। क्रोम स्ट्रिप साइड से लेके बैक तक रन करती है। रियर वाइपर डिफॉगर आपको मिल जाता है और यहाँ पे स्पॉइलर जो है वो लगाया गया है। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप यहाँ पे आपको मिल जाता है। Fortuner का यहाँ पे आपको बैज मिल जाएगा और यहाँ पे इसी कि आप देख सकते हो रियर स्कर्टिंग भी यहाँ पे दी गई है। तो ये रियर्स जो बॉडी स्कर्टिंग है इसकी टोटल प्राइस है one lakh twenty five thousand rupees अगर आप डीलरशिप पे करवाते हो तो।
यहाँ पे इसके नीचे आपको एक बटन दिया गया है जिसको कि आप प्रेस करके इसका टेल गेट रिलीज़ कर सकते हो कुछ इस तरह से। यहाँ पे कुछ इतना स्पेस आपको मिल जाएगा in the boot of the Toyota Fortuner. तीनों रो अप करने के बाद यहाँ पे दो बैग्स आप इजीली रख सकते हो। यहाँ पे पावर टेल गेट आपको मिलती है, तो बटन प्रेस करके आप इसका बूट जो है वो कुछ इस तरह से क्लोज कर पाएंगे। थोड़ा स्लोली ये जो है क्लोज होता है। सो ये बात रही about the walk around. I think मैंने काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर ली है इस कार के बारे में। अंदर चलते हैं, इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं और फिर हम लोग बात करेंगे इसके स्पेस के बारे में, थर्ड रो स्पेस के बारे में, इंजन के बारे में by the end of the video. किस प्राइस पे ये कार अवेलेबल है वो भी मैं आपको जो है वो बताने वाला हूँ। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो इंटीरियर तो ये आपको ऐसा मिलता है ब्लैक्ड आउट। यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर आपको ड्राइवर और को ड्राइवर साइड पे मिलता है, आपको पीछे के दरवाज़ों के लिए नहीं मिलता है। अब गाइस कार में चलते हैं और इंटीरियर एंड फीचर्स के बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं।
दोस्तों अब मैं आ चुका हूँ इनसाइड the car. अब बात कर लेते हैं क्या क्या फीचर्स आपको जो है इस कार में देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ पे चाबी जो है कोई इस तरह की आपको मिल जाएगी, लॉक के लिए बटन है, अनलॉक के लिए बटन है, बूट रिलीज करने के लिए ये बटन है। यहाँ पे टोयोटा का लोगो आपको मिल जाता है, पीछे Fortuner का बैज आपको दिया गया है। ये दो कीज आपको जो है वो यहाँ पे मिल जाती है। यहाँ पे आपको की रखने के लिए एक स्पेस दिया गया है, दो कप होल्डर्स यहाँ पे आपको मिल जाता है और काफी स्मूथली ये ओपन और क्लोज यहाँ पे होता है। अब बात करते हैं अबाउट द स्टीयरिंग व्हील। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे लेदर आप स्टीयरिंग व्हील नहीं है, लेकिन it feels pretty nice to hold. यहाँ पे जो है आपको काइंड ऑफ वुडन ट्रीटमेंट के साथ ये स्टीयरिंग व्हील दिया गया है। यहाँ पे आपको वॉल्यूम अप डाउन करने के लिए बटन है, यहाँ पे आप कॉल एक्सेप्ट रिजेक्ट कर सकते हो, मोड्स के लिए बटन है, वॉइस कमांड के लिए बटन है। यहाँ से आप जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में डिटेल्स चेकआउट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको जो है ये बेसिक इन्फॉर्मेशन ये दे देता है, सेटिंग्स दिखाएगा, आपका ट्रिप डिटेल्स दिखा देगा, एफएम दिखा देगा, म्यूजिक दिखा देगा। यहाँ पे टैकोमीटर दिया गया है, यहाँ पे कूलेंट आपका टेम्परेचर दिखा रहा है, यहाँ पे स्पीडोमीटर और आपका फ्यूल गेज यहाँ पे शो कर देता है। यहाँ पे आपको लीवर मिलता है क्रूज कंट्रोल के लिए, यहाँ पे पुश स्टार्ट स्टॉप बटन है। यहाँ से आप जो है आपके बूट रिलीज करने के लिए बटन है, पार्किंग सेंसर्स के लिए बटन दिया गया है, यहाँ पे पावर विंडोज के लिए कंट्रोल्स दिए गए हैं, क्रोम डोर हैंडल यहाँ पे आपको मिल जाता है और यहाँ पे लेदर ट्रीटमेंट काफी अच्छी लगती है इनसाइड द कैबिन. यहाँ पे ब्लैक्ड आउट इंटीरियर के साथ ही कार आती है। यहाँ पे एक लीटर बॉटल आप रख सकते हो, पावर्ड यहाँ पे आपको सीट मिलती है, तो आगे पीछे और रिक्लाइन आप जो है इलेक्ट्रिकली कर सकते हो। कंप्लीटली ब्लैक्ड आउट इंटीरियर आपको जो इस कार में मिल जाएगा। तो एक कॉन्ट्रास्ट आपको मिलता है, बाहर व्हाइट है अंदर ब्लैक है। यहाँ पे स्क्रीन साइज जो है वो डिसेंट इनफ आपको मिल जाता है। और यहाँ पे टच रिस्पॉन्स के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे ऐसे ही आप देख सकते हो टच रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा आपको दिया गया है। बाकी सारी बटन्स यहाँ पे आपको मिल जाता है।
सो ये चीज़ें हैं। ऑलरेडी मैंने आपको जो है Fortuner के म्यूजिक सिस्टम का साउंड क्वालिटी का सेपरेट वीडियो मैंने दे दिया है। पहले I think so JBL के स्पीकर्स आते थे, अब जो है JBL के स्पीकर्स जो है वो नहीं आता है इनसाइड द कैबिन. मैंने जो Fortuner पे वीडियो बनाया उसमें JBL के स्पीकर्स थे, तो उसका साउंड क्वालिटी आप टेस्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो है आपके एसी के लिए कंट्रोल्स दिए गए हैं। यहाँ पे वेंटिलेटेड सीट्स आपको मिल जाती है। So it basically blows air, जिससे कि आपका शर्ट टी शर्ट जो है वो पसीने में भीगेगा नहीं और आप कूल रहेंगे। यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे आपका चार्जिंग पोर्ट आपको मिल जाता है, लेकिन ये जब आप आ, स्टार्ट करते हो वेंटिलेटेड सीट्स जब आप काफ़ी देर तक चलाएंगे तो आपको जो ये पता होना चाहिए कि आपको जो है वॉशरूम जाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो जो है इसको हद से ज़्यादा यूज़ करेंगे आप तो वॉशरूम जो है वो आपको बहुत ज़्यादा जाने की ज़रूरत पड़ती है, तो आपके आसपास वॉशरूम होना चाहिए। अगर आप ट्रिप पे जा रहे हो तो ये बहुत ज़्यादा इसका यूज़ आपको नहीं करना है, तभी यूज़ करना है जब बहुत ज़्यादा गर्मी है या फिर आपका शर्ट टी शर्ट जो है वो पसीने में भीग गया है। यहाँ पे आपको स्पेस मिलता है थोड़ा सा, यहाँ पे आपको आपका गियर बॉक्स मिल जाता है। रिवर्स में डालेंगे तो यहाँ पे आपको सिंगल कैमरा सेटअप आपको मिलता है, 360 डिग्री पार्किंग कैमरा नहीं मिलता है, गाइडलाइंस दिए गए हैं और ए डैश के फीचर्स ऑब्वियसली नहीं आते इस कार में। यहाँ पे तीन ड्राइव मोड्स है, eco, normal, sport mode. Zero to hundred कितने सेकंड में आती है उस पर सेपरेट रील मैंने बना दिया है, तो Instagram पे आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करने के लिए बटन है। यहाँ पे काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का आपको जो है सॉफ्ट मटेरियल के साथ आर्मरेस्ट मिल जाता है। इसके नीचे स्पेस आपको मिल जाता है आपका सामान रखने के लिए। यहाँ पे लाइट प्लेसमेंट दिए गए हैं और ये काइंड ऑफ एलईडी लाइट्स यहाँ पे दिए गए हैं और ब्रांड न्यू कार है तो यहाँ पे ये निकाला भी नहीं गया है। यहाँ पे आपको सनवाइजर मिल जाता है with vanity mirror and light. यहाँ पे आपको, यहाँ पे भी आपको सनवाइजर विथ वैनिटी मिरर मिल जाता है। यहाँ पे हैंडल दिया गया है टू होल्ड ऑन टू। यहाँ पे आपको लाइट बीच में दी गई है, सनरूफ ऑब्वियसली आपको नहीं मिलता है। यहाँ पे भी आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग पोर्ट दिया गया है और स्टीयरिंग व्हील आपका जो है एडजस्टेबल है, तो यहाँ से आप जो है इसको ऊपर नीचे जो है वो टिल्ट एडजस्ट कर सकते हो, आगे पीछे ये नहीं होने वाला है, सिर्फ ऊपर नीचे आप इसको कर सकते हो। यहाँ से फिर से इसको लॉक कर देते हैं। एंड यहाँ पे अगर आप देखें तो दो ग्लव बॉक्सेस आपको मिल जाएंगे। एंड, uh, सो ये आपके दो ग्लव बॉक्सेस हैं यहाँ पे डिसेंट इनफ स्पेस के साथ। यहाँ पे भी सॉफ्ट टच मटेरियल है, यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक आपको जो है वो मिल जाता है। यहाँ पे आपका टाइम दिखा देता है, यहाँ पे आपका ऑटोमेटिक IRVM है और यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर भी मिल जाता है। So yeah that is much about the features of the car. Safety features आपको पता ही है, 6 एयरबैग्स, आपका ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम, ABS, ये सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। सेकेंड रो में कितना स्पेस मिलता है वो मैं आपको दिखाता हूँ एंड थर्ड रो में का भी स्पेस मैं आपको जो है वो दिखाने वाला हूँ। लेकिन इसके थर्ड रो में आई थिंक सो कैसे जाऊंगा मैं देखना पड़ेगा, बट आपको थर्ड रो का भी स्पेस थोड़ा आइडिया मैं वो दे दूंगा। सो या लेट्स सी कि सेकेंड रो में कितना स्पेस आपको मिल जाता है। And by the end of the video इसके प्राइसिंग के बारे में हम लोग बात करने वाला है। दोस्तों अब मैं आ चुका हूँ in the second row of the Toyota Fortuner. यहाँ पे फॉर your reference मेरी हाइट है फाइव सिक्स की। मैंने ड्राइवर सीट एडजस्ट कर लिया as per my comfortable driving position. यहाँ पे ऐसे ही आप देख सकते हो मैं पैर स्ट्रेच कर सकता हूँ below the driver as well as co driver seat. यहाँ पे स्पेस दी गई है। यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट आपको मिल जाता है। यहाँ पे फोन रखने के लिए थोड़ा सा स्पेस है। यहाँ पे आपको एक हुक मिल जाता है तो कुछ आप हैंग कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो है मैगजीन होल्डर, न्यूज़पेपर आप यहाँ पे जो है वो रख पाएंगे। यहाँ पे आपको जो है लाइट मैंने ऑलरेडी दिखा दिया है। कुछ इस तरह की यहाँ पे आपको लाइट मिल जाती है। यहाँ पे एसी वेंट्स है। यहाँ पे हैंडल एंड अ हुक दिया गया है। यहाँ पे भी हैंडल एंड अ हुक आपको मिल जाता है। शोल्डर रूम के बारे में बात किया तो यहाँ पे आप जो है इजीली तीन लोगों को बिठा सकते हो। मेरे जैसे थिन एंड फिट तीन लोग आराम से यहाँ पे आ जाएंगे। और यहाँ पे आपको तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाता है। यहाँ पे आर्मरेस्ट दिया गया है जो कि काइंड ऑफ ओके सो ये आर्मरेस्ट आपको मिल जाता है। और यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स भी इसके अंदर कोई इस तरह से देखने के लिए मिल जाता है। एंड सीट बेल्ट यहाँ पे आपको ऑब्वियसली मिल जाता है। यहाँ पे भी आपको सेम हुक दिया गया है ये वाला। आ, अब बात कर लेते हैं इसके थर्ड रो में कितना स्पेस है। ये बात रही अबाउट द सेकंड रो। यहाँ पे अंडर थाई सपोर्ट आपको डिसेंट इनफ मिल जाता है, अच्छा दिया गया है। हेडरूम भी आपको जो है काफी अच्छा मिल जाता है। और सीट कुशनिंग भी यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो वो काफी कंफर्टेबल यहाँ पे सीट है। रिक्लाइन आप इसको कर सकते हो, आगे पीछे जो है इसको आप पुश जो है वो कर पाएंगे। And yeah that's much about it. Third row checkout कर लेते हैं और फिर बात करते हैं इसके प्राइसिंग के बारे में। एंड बाय द वे यहाँ पे आपको जो है वन लीटर बॉटल के लिए स्पेस दिया गया है। यहाँ पे आपको ग्लॉस ब्लैक फिनिश है, क्रोम आपको यहाँ पे दिया गया है। अब जो है इसके प्राइस एंड थर्ड रो के बारे में बात करते हैं। सो गाइस अब मैं आ चुका हूँ in the third row of the Toyota Fortuner. और यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि फॉर your reference मेरी हाइट है फाइव सिक्स की। ये जो सीट है मिडिल रो है वो ऑल द वे आगे भी नहीं है, ऑल द वे पीछे भी नहीं है, बीच में जो है आगे और पीछे थोड़ा थोड़ा स्पेस रखा गया है। और यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो कुछ इतना यहाँ पे नी रूम बच रहा है। यहाँ पे पैर जो है थोड़े से आप यहाँ पे नीचे जो है वो रख सकते हो। यहाँ पे अंडर थाई सपोर्ट ऑब्वियसली यहाँ पे आपको नहीं मिलता है। So this place is best for kids. यहाँ पे जो है बच्चों को आप दो बच्चों को आराम से यहाँ पे बिठा सकते हो कोई इस तरह से। यहाँ पे हेडरेस्ट भी आपको दिया गया है, एसी वेंट्स यहाँ पे आपको दिए गए हैं। और ये जो सीट है वो आप रिक्लाइन कर सकते हो ये वाले नॉब से, तो यहाँ से जो है आप इसको रिक्लाइन कर पाएंगे। There is some space right here. And yeah this is much about the third row of the Fortuner. यहाँ पे दो बच्चों को आप बिठाएंगे लॉन्गर जर्नीज के लिए तो भी जो है दिक्कत आपको नहीं आने वाली है।
दोस्तों ये है 2.8 लीटर का डीजल इंजन जो कि Fortuner को पावर करता है। ये इंजन बनाता है 204 पीएस की पावर और 500 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। ये इंजन आपको मिल जाता है six speed automatic gear box के साथ, सिक्स स्पीड मैनुअल का भी ऑप्शन आपको मिलता है। टोटल सात कलर ऑप्शंस में Fortuner अवेलेबल है। मैट ब्लैक कलर का डिटेल वॉक अराउंड ऑलरेडी आपको चैनल पे मैंने दे दिया है।
बात की है एक्स शोरूम प्राइस के बारे में, तो फोर बाई टू ऑटोमेटिक की एक्स शोरूम प्राइस है thirty eight lakh twenty one thousand rupees. So guys I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और ऐसे वीडियोस के आप बना सकते हो on the channel. I will see you guys in the next one. Until then, drive safe, ride safe, bye bye.